The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live tv. इजराइल के लिए नए साल पर एक भी खबर अच्छी नहीं आ रही है। एक और जहां हमास के लड़ाकों ने नए साल पर ही इजराइल को फिर से दहला दिया है, ताबड़तोड़ मिसाइल हमले से तेल अवीव के क्षेत्र में तबाही मचा दी है, तो दूसरी बड़ी खबर यह है कि इजरायली डिफेंस फोर्स ने अपने बटालियंस को ग़ज़ा से वापस बुलाना शुरू कर दिया है। उन्हें इस बात का एहसास हो गया है कि उसने जो कत्लेआम मचाए हैं इसके बावजूद भी वो हमास के लड़ाकों से पार नहीं पाया है। वो जंग वहां अभी भी जारी है और हमास के लड़ाकों के आगे इजरायली सेना ग्राउंड ऑपरेशन में लगातार ढेर हो रही है, जिसके चलते यह चौंकाने वाली खबर है कि इजरायली सेना ने अपने चार से अधिक, बताया जा रहा है कि पांच पांच बटालियन को वापस बुला लिया है। इतना ही नहीं, उनके हथियार, टैंक ये सब भी वापस जा रहे हैं। यह हमास की बड़ी जीत है, फिलिस्तीनियों की बड़ी जीत बताई जा रही है। हालांकि इजरायलियों का कहना है कि हम भूले नहीं हैं, जंग लड़ते रहेंगे, सालों साल लड़ेंगे, लेकिन उन्हें अच्छे से पता है कि उनके ताकतवर ब्रिगेड का वापस लौटना कितना बड़ा मैसेज देता है। जिस तरीके से मानसिक ट्रॉमा से इजरायली सैनिक गुजरने लगे हैं, उसके बाद ही शायद इस तरीके के फैसले लिए जा रहे हैं। तभी तो गोलानी ब्रिगेड जैसे इनके बटालियन को भी वापस आना पड़ा है। हम दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट आपको। पहले गुलाम नबी मदनी के ट्वीट को देखिए, उर्दू में उन्होंने लिखा है। जो पॉइंट्स हैं उस पॉइंट्स को देखिए। एक तस्वीर भी है, यह तस्वीर एक सैन्य टुकड़ी दिखाई पड़ रही है। इन सबके वापसी की बात है क्योंकि इजरायली डिफेंस फोर्स की हालत खराब है। लिखा हुआ है, Israeli army withdraws four army brigades from Gaza. Israeli tanks and military vehicles have also been withdrawn from Gaza. Jewish military units have been withdrawn due to heavy Mujahideen attacks on the Israeli army. इन्होंने कारण भी बताए। पहला लाइन में यही कहा गया है कि इजराइल की आर्मी ने अपने चार आर्मी ब्रिगेड को ग़ज़ा से वापस बुला लिया है। दूसरे पॉइंट में कहा गया है कि इजरायली टैंक और मिलिट्री व्हीकल्स भी जो हैं वो ग़ज़ा से विड्रॉ किए जा रहे हैं। साथ ही साथ जो इजरायली सैनिक की यूनिट हैं वो इस वजह से अपने आप को पीछे कर रहे हैं, कदम पीछे खींच रहे हैं, क्योंकि मुजाहिदीन ने यानी हमास के लड़ाकों ने इनके ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए, इजरायली आर्मी को बहुत नुकसान पहुंचाया है, खूब मारे गए हैं, खूब टैंक इनके बर्बाद हुए। और ऐसी बर्बादी को देखते हुए इजराइल के सेना ने अपने कदम पीछे खींचने शुरू किए हैं। इस संबंध में कुछ ट्वीट भी है और एक रिपोर्ट भी है। पहले एक और ट्वीट दिखाते हैं। ये ट्वीट मिश्रा अमरेश ने किए हैं और उन्होंने भी यही इंफॉर्मेशन दिए हैं कि कम से कम पांच बटालियन को इजराइल की सेना ने वापस बुला लिया है।
देखिए जरा, यहाँ पर मिश्रा अमरेश ने लिखा है, breaking IDF withdraws five brigades from Gaza. IDF ने आज गाजा से अपनी पाँच सैनिक ब्रिगेड वापस लेने का फैसला किया है, दो रिजर्व और तीन प्रशिक्षण ब्रिगेड। यह इजराइल की हार और फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस हमास की जीत है। एक हफ्ता पहले एलाइट गोलानी ब्रिगेड को भी वापस भेजा गया था। यानी कि धीरे धीरे इजराइल की जितने भी ताकतवर सेना का बटालियन है वो सब अपने कदम पीछे खींच रहे हैं। इसमें तो साफ तौर पर लिख दिया गया है कि पाँच सैनिक ब्रिगेड वापस लेने का फैसला किया है और जिसमें दो रिजर्व और तीन प्रशिक्षण ब्रिगेड है। उसके अलावा जो चर्चा की जा रही है कि यह इजराइल की हार है, फिलिस्तीनी और हमास की बड़ी जीत है, क्योंकि गोलानी ब्रिगेड भी तो जो सबसे ताकतवर ब्रिगेड कहा जाता है, उसने इस जंग में हाथ खड़े किए हैं। गोलानी ब्रिगेड का कहना है कि हमने जितना नुकसान सहा है, जब हम बैठेंगे इस युद्ध के बाद तो खूब रोएंगे। ऐसे भी हमने कहीं कमेंट भी देखे। इजरायली सैनिकों की हालत वाकई में खराब है। उनकी मानसिक स्थिति ऐसी नहीं है कि वो इतने बड़े जंग और इतने लंबे समय तक जंग को झेल सके। इसके पीछे की वजह आप जानते हैं कि इजराइल समेत कई ऐसे देश हैं जो अपने देश के तमाम नागरिकों को सैनिक बना देता है जब भी जंग शुरू होती है। दो साल कम से कम उन्हें सेना में सेवाएं देनी होती हैं। जो आम जिंदगी का इंसान होता है वो भी दो साल तक सैन्य ट्रेनिंग में चला जाता है, लेकिन कितना हो वो तैयार हो पाएगा? वो तो सीधे जंग लड़ने चला गया। इजराइल की पॉपुलेशन नवासी लाख की है, ऐसे में इनके सैनिक दो चार लाख सैनिक जो कि जंग लड़ने जाते हैं, जिसमें आम नागरिक को भी धीरे धीरे शामिल कर लिया जाता है। वो नागरिक जिसे जंग से कोई खास मतलब होता नहीं है, लेकिन बंदूक चलाने की ट्रेनिंग मिलती है और जंग में कुदा दिया जाता है, तो वो हमास जैसे ट्रेंड लड़ाकों की स्ट्रेटेजी को नहीं समझ पाते, जिसके चलते उनकी हालत खराब होने लगती है और वो अपने आप को मौत के मुंह में खुद ढकेल लेते हैं। गाजा पट्टी में हमास का सिक्का चलता है। जिस तरीके से 500 किलोमीटर में उनका टनल है, सुरंग है, वो यह बता देता है कि अगर यहां पर कोई आएगा जंग लड़ने के लिए, वो भी ग्राउंड ऑपरेशन करने आएगा, तो उसकी खैर नहीं। पहले भी हमास के लड़ाकों ने कहा था कि आप गाजा पट्टी में आइए तो सही, यही है आपकी कब्र, हम खोद देंगे। आइए एक रिपोर्ट और दिखाते हैं, इसमें आपको पता चलेगा टाइम्स ऑफ इजराइल के मुताबिक क्या हुआ है। पांच पांच इजरायली सैनिक वापस किए जा रहे हैं। यहां लिखा हुआ है 2024 शुरू होते ही आईडीएफ ने गाजा से पांच ब्रिगेडों को रिहा कर दिया, लेकिन कहा कि लड़ाई पूरे साल जारी रहने की संभावना है। ये जंग तब तक नहीं थमेगा जब तक इजराइल अपने मकसद में पूरा नहीं होता है। लेकिन उन्हें भी पता है हमास के लड़ाके न थकने वाले हैं, न रुकने वाले, न डरने वाले, न झुकने वाले। इसके बावजूद अगर जंग ये खींचते रहेंगे तो इसका खामियाजा तो जिस तरीके से अभी भुगत रहे हैं, इनके सैनिक मानसिक ट्रॉमा में जा रहे हैं, उनकी हालत खराब है, दो स्वप्न देखने लगे, अपने आप पर गोली तान देते हैं, अपने पत्नी तक पर बंदूकें तान देते हैं। इसका मतलब आप समझते हैं कि वो अब मेंटली बीमार हो चुके हैं, उन्हें सपनों में भी हमास के लड़ाके दिखाई पड़ते हैं। तो लिहाजा यह जंग बहुत बड़े स्तर की हो रही है। इस रिपोर्ट में क्या कहा जा रहा है कि इजराइल रक्षा बलों ने रविवार को कहा कि वह गाजा पट्टी में युद्ध से पांच ब्रिगेडों को मुक्त करना शुरू कर रहा है, क्योंकि सेना जमीन पर तेजी से नियंत्रण हासिल कर रही है। जबकि अगर नियंत्रण हासिल कर लेगी तो ये लोग वापस क्यों आएंगे, उन्हें तो टिकना पड़ेगा। इसका मतलब है कि वो नियंत्रण कर नहीं पा रहे, जिसके चलते उनकी हालत ऐसी हो गई है। सेना ने कहा है कि उसका मानना है कि आतंकवादी समूह के खिलाफ युद्ध पूरे 2024 तक जारी रहेगा और कहा कि वह लंबी लड़ाई के लिए तैयार है। हालांकि अब तक चलाए गए उच्च तीव्रता वाले अभियान से अलग चरणों में। देखिए कौन कौन से बटालियन हैं जो वहां काम कर रहे हैं। यहां बताया गया है कि यह घोषणा तब हुई जब सैनिकों ने गाजा में कार्रवाई जारी रखी। एक सौ बासठवां डिवीजन गाजा शहर के दराज और तुफाह इलाकों पर केंद्रित है। छत्तीसवां डिवीजन मध्य गाजा के अल ब्यूरिज में हमास से लड़ रहा है और अंठानवे, निन्यानवे और गाजा डिवीजन पट्टी के दक्षिण में खान यूनिस क्षेत्र में काम कर रहे हैं। धीरे धीरे इन लोगों की भी हालत खराब हो रही है। ये सब अब अपना रास्ता बदल रहे हैं और इजरायली सैनिकों को जो भी देख रहा है वो समझ जा रहा है कि ये लोग डरे सहमे हुए हैं। इनकी अब इतनी हिम्मत नहीं है कि हमास के लड़ाकों से सीधा मुकाबला कर सके। अलग अलग बटालियन को भेजकर इजराइल आजमाना चाहता है, लेकिन हर कोई गाजा में जाकर फंस जाता है। एक ट्वीट और देखिए कि क्या संकल्प की कमी हो गई है इन लोगों को, जिसके चलते अब ये सब अपने रास्ते बदल रहे हैं। यहाँ लिखा हुआ है, हिजबुल्लाह का सामना करने में संकल्प की कमी के मुद्दे पर नेतन्याहू और कई इजरायली सरकारी मंत्रियों के बीच तीव्र टकराव की खबर है। ये हैवी कॉन्फ्लिक्ट है, जिसका असर यह होगा कि इजराइल को कोई फैसला लेना होगा, अपने सैनिकों को या तो उत्साहित कर पाएंगे क्योंकि सब के सब निराश हैं और अपनी सरकार से सवाल खड़े कर रहे हैं कि आपको गजा में हमला करके क्या ही मिल रहा है। चलिए चलते चलते एक आखिरी ट्वीट भी देख लेते हैं। इसमें भी मिश्रा अमरेश ने एक अच्छा इंफॉर्मेशन दिया है कि अभी क्या हुआ है। इजराइल ने खुद स्वीकार किया है कि फिर से तेरह इजरायली सोल्जर्स जो हैं वो इंजोर्ड हुए हैं, सात की हालत गंभीर है। ट्वीट में भी लिखा हुआ है और एक स्क्रीनशॉट भी है यानिव कुवोविच का। इसमें उसने खुद लिखा है, thirteen IDF soldiers wounded over past day, seven in serious condition, यानी कि सात की हालत खराब है। मिश्रा अमरेश ने भी लिखा है, IDF admits thirteen soldiers were injured, seven seriously during clashes with Palestinian resistance on Saturday thirty December two thousand twenty three, यानी कि आईडीएफ ने यह बात स्वीकार कर लिया है। तो इतना बड़ा बड़ा नुकसान होगा तो निश्चित तौर पर इजरायली सैनिक अपने कदम पीछे खींचेंगे और दुनिया को यह कहेंगे कि जंग तो हम जारी रखेंगे। पांच ब्रिगेड आपके वापस आ रहे हैं, यह बड़ी हार है और कुछ नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, sach sabse age.